डियर, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो यहाँ पे आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी पटना के तरफ से एक अपडेट आया है सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस का। तो इस अपडेट में यहाँ पे बताया गया कि आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है। जो लोग बाईस तेईस सेशंस में अपना एडमिशन करवाए हैं वे लोग जो है अपना रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको आ, जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो, फिर टेंथ का मूल प्रमाण पत्र यानी ओरिजिनल सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपी, फिर परीक्षा पास जो हुए हैं उसका कि हाँ भाई आप परीक्षा पास होकर जो आप यहाँ पे एडमिशन लिए हैं उसका फ़ोटोकॉपी, और कास्ट और सीट अलॉटमेंट अगर है तो, और नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, कॉलेज आपका जमा कर देगा, और सीएलसी का फ़ोटोकॉपी, ये सभी को जो है आपको लगाकर अपना क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने का लास्ट डेट रखा गया है। यहाँ पे ऑनलाइन पंजीकरण पत्र भरने की अंतिम तिथि चौदह जनवरी 2023 तक रखा गया है। विश्वविद्यालय में जमा करने की अंतिम तिथि यहाँ पे जो है घोषित किया है। जिस भी कॉलेज का कोड 102 से 121 तक है वो 16 जनवरी तक जमा करेगा शाम चार बजे तक। जिसका 122 से 140 है वो जो है 17 जनवरी को, और जिसका एक सौ इकतालीस से लेकर उनसठ एंड पैंस एक सौ पैंसठ है उसका जो है 18 जनवरी तक जो है क्या कर सकता है, जमा कर सकता है अपना। और रजिस्ट्रेशन फॉर्म करने के बाद ये कॉलेज को जमा करना है यूनिवर्सिटी में, ठीक है। लेकिन भरना कब तक है, चौदह जनवरी तक भरना है। कितना फ़ी लगेगा रजिस्ट्रेशन का, तो रजिस्ट्रेशन का फ़ी यहाँ पे आपका लगेगा इक्कीस सौ रुपया, है ना, दो हज़ार एक सौ रुपया जो है यहाँ पे आपका लगेगा, जिसमें ऑनलाइन प्रोसेसिंग फ़ी सौ रुपया, रजिस्ट्रेशन फ़ी एक हज़ार रुपया और डेवलपमेंट फ़ी एक हज़ार रुपया। तो टोटल जो है दो हज़ार एक सौ रुपया जो है यहाँ पे लगेगा। यहाँ पे बताया गया है कि सभी महाविद्यालय से अनुरोध है कि निर्धारित तिथि के अंदर सभी छात्र एवं छात्राओं छात्राओं का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यानी पंजीयन प्रपत्र जो है प्रॉपर तरीके से भरवा कर जमा करना होगा, ताकि उसके बाद किसी और माध्यम से यहाँ पे स्वीकार नहीं किया जाएगा। आपको जमा करना है और प्रॉपर तरीके से जमा करना है। अगर कोई डाउट्स आता है तो आप हमें comment करके बताइए, बिल्कुल आपकी डाउट्स को क्लियर किया जाएगा। Thank you.